हेलो बच्चों बच्चों आज हम करेंगे ComputerGraphics के अंदर जो फर्स्ट यूनिट के अंदर हमारे पास मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन है जिसका नाम है Line Drawing Algorithms। तो उसके हम देखेंगे कि भाई कैसे जो लाइन ड्राइंग के एल्गोरिथम वो कैसे काम करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास अब Line Drawing Algorithm के अंदर जो एल्गोरिथम है उसका नाम है DDA algorithm, जिसका पूरा नाम है Digital Differential Analyzer Algorithm। काफी इंपॉर्टेंट एल्गोरिथम है, बच्चों को कंफ्यूजन रहती है। पेपर के अंदर यूनिवर्सिटी एग्जाम में 10 से 15 नंबर में या तो एल्गोरिथम की डिस्क्रिप्शन आ जाती है या फिर आपको एक न्यूमेरिकल दिया जाएगा, सॉल्व कर दिया तो पूरे के पूरे 10 या 15 नंबर जितने में भी होगा पूरे के पूरे मिलेंगे। तो आज हम करने वाले हैं कि भाई कैसे जो DDA algorithm है, जो हमारे पास, अ, पिछले कॉन्सेप्ट थे कि Line Drawing Algorithm के अंदर इंक्रीमेंटल मेथड, तो कैसे DDA मेथड इंक्रीमेंटल मेथड को यूज करते हुए किसी लाइन को ड्रॉ करता है एक रास्टर स्क्रीन के ऊपर। प्लीज वीडियो को ध्यान से देखना, पूरा देखना। आखिरी में एक इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूं क्योंकि वो इसी से रिलेटेड होगी तो वो आपके बहुत काम आएगी। अदरवाइज आप कहोगे कंफ्यूजन रह जाओगे कि हमारी बुक में तो ऐसे, आपने ऐसे कैसे करा दिया, ये न्यूमेरिकल ऐसे सॉल्व हो रहा है, आपने कैसे करा दिया। तो पूरी वीडियो देखोगे तो पूरे आंसर मिल जाएंगे आपको, ठीक है। चलिए तो बात करते हैं, मैं अपनी तरफ से कोशिश करूंगा कि मैं आपको पूरा इजी वे में समझा सकूं, एक ही बार में आपको समझ में आ जाए, वो मैं तरीका लाया हूं। तो बात करते हैं, देखो Line Drawing Algorithm के अंदर जब भी हमारे पास कॉन्सेप्ट आता है लाइन का, तो लाइन से रिलेटेड हमारे पास कुछ प्रॉपर्टीज होती है, तो उन्हीं को यूज करते हुए जो हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट एल्गोरिथम है ना, वो लाइन को ड्रॉ कराते हैं। लाइन की एक प्रॉपर्टी होती है जिसका नाम है उसका स्लोप। लाइन का एक स्लोप होता है। लाइन के स्लोप को हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? एम से, पता है ना, जो हमने मैथमेटिक्स में पढ़ा है। ओके, एम का मतलब क्या होता है अगर मैं कहूं तो वो होते हैं हमारे पास जो स्टार्टिंग कोऑर्डिनेट एंड हमें लास्ट के कोऑर्डिनेट दिए होंगे पॉइंट लाइन के, तो y2 minus y1 x2 minus x1, यानी कि जैसे सपोज कर लो मेरे पास ये दो कोऑर्डिनेट है, ओके, ये स्टार्टिंग है ये और एंड कोऑर्डिनेट है, और इसको जोड़ते हुए हमारे पास लाइन बनेगी। तो हमारे पास x1 क्या होगा 1, y1 क्या होगा ये x1 y1 y x2 y2 यही होगा। तो वो मैंने लिखा है y2 minus y1 upon में x2 minus x1, ये होता है हमारे पास स्लोप। और जो y2 minus y1 होता है उसको हम क्या कहते हैं, डेल्टा y, यानी change in the y interval, interval यानी y में क्या चेंज हो रहा है वो। ऐसे ही x2 minus x1 क्या होता है, डेल्टा x बोलते हैं जिसे हम, जिसका मतलब क्या हुआ x interval, x interval का मतलब पिछले से अब न्यू में क्या चेंज हो रहा है, पिछले पॉइंट से आप इंक्रीमेंट करते हुए आगे जाओगे तो क्या चेंज हुआ वो चीज ये होती है, ठीक है। चलिए अब देखो इस इक्वेशन को यूज करते हुए मैं ये लिख सकता हूँ कि डेल्टा वाई अगर मुझे निकालना हो तो मैं कैसे लिख सकता हूँ। अगर मुझे डेल्टा एक्स पता है, मान लो एक चीज मान लो कि मेरे पास कुछ पॉइंट निकले एक्स के, तो डेल्टा एक्स निकाल के अगर मुझे डेल्टा वाई निकालना है तो कैसे निकालूंगा, इस डेल्टा एक्स को एम से मल्टीप्लाई कर दो, डेल्टा वाई इधर रह जाएगा, ये बन जाएगा, ठीक है। या इसको मैं y two minus m को y two minus y one, x two minus x one ऐसे करके लिखूंगा और मल्टीप्लाई कर दूंगा एक्स डेल्टा एक्स से, तब निकल जाएगा। एक ही बात है। सेम इसका उल्टा कि अगर मुझे डेल्टा वाई की वैल्यू पता है तो मुझे डेल्टा एक्स निकालना हो तो कैसे निकालूंगा, मतलब change in the interval of x क्या होगा मेरे पास, तब देखो इसको इधर ले जाओ और एम को नीचे ले आओ, यानी डेल्टा वाई अपॉन में एम हो जाएगा, ठीक है जी। या delta y multiply by x two minus x one, y two minus y one. Confuse मत होना बच्चों, मैं बता देता हूं, ये अपॉन में एम है, यानी कि ये वैल्यू उल्टी हो जाएगी ना, एम की value y two minus y one है, यहाँ पे x two minus x one क्यों आया, क्योंकि ये अपॉन में था, डिवीजन में था, इसको ठीक करने के लिए इसकी वैल्यू को हमने रेसिप्रोकल कर दिया, ठीक है। तो यही बच्चे कहीं पे गलती करते हैं बहुत ज्यादा, इस चीज को याद रखना कि चेंज इन डेल्टा एक्स हमारे पास ये होगा, एम का उल्टा होता है, और यहाँ पे वाई हम एम जब वाई में लेते हैं तो ये सेम रहता है, ठीक है। चलिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैं पहले पॉइंट को मार्क कर दूं क्योंकि मुझे पता है यहाँ पे आपने गलती कर दी ना तो 10 के 10 नंबर आपके उड़ जाएंगे, आप सोचोगे मेरा आंसर क्यों नहीं आ रहा और आप गलती नहीं पकड़ पाओगे, ठीक है। ये चीज याद रखना बस कि डेल्टा वाई अपॉन में एम होता है। चलिए अब आगे चलते हैं। देखो सबसे पहले जब भी क्वेश्चन आएगा तो आपको दो पॉइंट दिए होंगे, दो कोऑर्डिनेट दिए होंगे, ठीक है, स्टार्टिंग और एंड, ओके। उससे आपको करना क्या है, एम की वैल्यू निकाल लेनी है, स्लोप निकाल लेना है। स्लोप आ गया इससे y two minus y one, यहां से वैल्यू डालो, आपके पास स्लोप की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है जी। देन उसके बाद उस स्लोप से आपके पास delta y and delta x आ जाएगा। तीन चीजें निकाल ली, एम निकाल लिया, डेल्टा वाई, डेल्टा एक्स, ये सारे निकाल लो, तीन चीजें आ गई, ठीक है जी। आगे क्या करना है अब सुनना ध्यान से। अब आपको इसकी और इसकी वैल्यू को कंपेयर करना है कि क्या इसकी पॉजिटिव वैल्यू लेनी है हमने, नेगेटिव वैल्यू नहीं लेनी हमें। यहाँ पे हम डेल्टा पॉजिटिव वैल्यू में चलते हैं। देखिए वो क्या कहता है, देखो कि अगर डेल्टा एक्स ग्रेटर देन और इक्वल टू वन है, अगर डेल्टा एक्स मेरे पास ग्रेटर देन या इक्वल टू वन है तो मैं क्या कहूंगा कि जो चेंज इन interval होगा, यानी डेल्टा एक्स, डेल्टा एक्स क्या है कि पिछले से अब न्यू पे जब जा रहे हो तो उसमें चेंज क्या करना है, यही होता है ना चेंज इन पोजीशन, तो वो क्या होगा, वन कर देंगे हम। जब मेरे पास, दोबारा सुन लो, डेल्टा एक्स, जब मैंने इन दोनों को कंपेयर किया और अगर मेरे को ये मिलता है कि डेल्टा एक्स की वैल्यू बड़ी है वाई से या उसके इक्वल भी है डेल्टा वाई से, तब मैं क्या करूंगा, डेल्टा एक्स को वन लूंगा, ठीक है जी। एंड मेरे को अब क्या करना है, अगली पोजीशंस निकालनी है। आप सुनो ध्यान से, मैं एक एग्जांपल छोटा सा लेता हूं ऐसे ही।
मैं यहाँ पे खड़ा हूं, ठीक है, मुझे ये लाइन ऐसे ड्रॉ करते हुए लेके जानी है, मान लो मुझे इनके बीच के पॉइंट्स भी तो निकालने पड़ेंगे ना, तभी तो ड्रॉ करते हुए लेके जाऊंगा, ठीक है जी। मैं बिल्कुल स्टार्टिंग पे खड़ा था यहाँ पे, मेरे पास इसको मैंने बोला क्या, एक्स आई, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे जाना है, मतलब इसमें increment करके आगे बढ़ना है, तो मैंने कैसे करूंगा, वो ये कहता है जब आपको एक्स आई से आगे जाना है, यानी एक्स आई वन पोजीशन पे जाना है, ठीक है, इस पोजीशन पे जाना है, तो कैसे जाओगे आप, जो आपके पास पिछली पोजीशन थी इसका जो कोऑर्डिनेट था वो ले लो, साथ में डेल्टा एक्स जो आप चेंज कर रहे हो वो ले लो। डेल्टा एक्स कितना है मेरे पास, वन है, तो मैं क्या कहूंगा, यहां से उठ के जब मैं यहां पे जाऊंगा तो मैं कहूंगा कि पिछली पोजीशन की जो मेरे पास एक्स का कोऑर्डिनेट है वो ले लिया, साथ में मैंने वन ऐड कर दिया और मैं एक्स का कोऑर्डिनेट यहां पे डाल दिया, ठीक है। वाई का कोऑर्डिनेट निकालना है, एक्स का मिल गया, वाई का तो देखना है ना, वाई का कोऑर्डिनेट कैसे निकालेंगे, ये सारी कंडीशन कब चलेगी, जब मेरे पास डेल्टा एक्स ग्रेटर देन और इक्वल टू डेल्टा वाई होगा, ये याद रखना, ठीक है। एक्स के अगली पोजीशन तो मुझे मिल गई, वाई का कोऑर्डिनेट क्या होगा, वाई का कोऑर्डिनेट क्या कहता है कि वाई, अब मान लो एक्स आई और वाई वन साथ साथ ही तो होंगे, अलग थोड़ी ना होंगे। अब मुझे वाई का कोऑर्डिनेट निकालना है, यहाँ पे वाई आई प्लस वन, तो क्या कहता है पिछला जो वाई है इस पोजीशन पे क्या करो आप, पिछला जो वाई था उसको पकड़ लो, साथ में डेल्टा वाई, डेल्टा वाई जो आपने चेंज किया वो पकड़ लो। डेल्टा वाई क्या आपके पास, डेल्टा एक्स तो वन हमने बना दिया, डेल्टा वाई कहां से आएगा, यहां से आएगा। इसकी वैल्यू क्या है आपके पास, m dot delta x. Slope आपने निकाल लिया, डेल्टा एक्स आपने ले रखा है वन, स्लोप आपने निकाल लिया, डेल्टा एक्स आपने ले रखा है, दोनों को मल्टीप्लाई करना है। यानी कि मैं क्या कह सकता हूं कि वाई आई प्लस में डेल्टा वाई क्या हो जाएगा, m डॉट डेल्टा एक्स, यानी इसको मल्टीप्लाई करना है, ठीक है जी। चलिए डेल्टा एक्स कितना लिया हुआ है, वन लिया हुआ है, यानी कि अगर मैं इसको वन लिखूंगा तो वाई प्लस एम हो जाएगा, ये बिल्कुल हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम क्या कहेंगे कि यहाँ पे मुझे वाई आई प्लस में एम यानी स्लोप को ऐड करना है, वो मेरा नेक्स्ट वाई का कोऑर्डिनेट हो जाएगा। समझ गए बात? दोबारा बता देता हूँ क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें सारी कैलकुलेशन यहीं से होनी है। पहले इन दोनों को कंपेयर किया, ठीक है जी। अगर मेरे पास डेल्टा एक्स की वैल्यू वाई के इक्वल या उससे ज्यादा आती है तो मैं डेल्टा एक्स अब वन लेके चलूंगा, यानी चेंज इन एक्स की जो पोजीशन हो रही है उसमें चेंज क्या लेके चलूंगा, हमेशा वन लेके चलूंगा, ठीक है। तो वन लेके चलूंगा तो क्या होगा, जो नेक्स्ट पॉइंट निकालना है मुझे पिछले से नेक्स्ट निकालना है, तो पिछले को पकड़ो प्लस में डेल्टा एक्स करो, डेल्टा एक्स मैंने वन ले लिया तो यानी एक्स आई प्लस वन, यानी पिछला पॉइंट प्लस में वन वो मैंने कर दिया, ठीक है। ऐसे ही y प्लस वन, देखो y प्लस वन का मतलब ये नहीं कि आपको वन ऐड करना है, y प्लस वन का मतलब पिछले से अगले में जो increment कर रहे हो, अगला जो स्टेप ले रहे हो वो, ठीक है। y one, sorry y i plus में डेल्टा वाई, ठीक है।
दोनों में देखो सेम चीज है, change in y interval. Delta y क्या है, डेल्टा वाई आपने यहाँ पे निकाल रखा है एम डॉट डेल्टा एक्स, यानी slope multiply by delta x. Delta x की वैल्यू क्या है आपके पास, वन है, यानी इसको मैं वन से मल्टीप्लाई करूंगा तो वाई आई प्लस में एम आ जाएगा ना, बस सिंपल से। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगी, इसका नेक्स्ट पॉइंट निकालने वाली कंडीशन हो जाएगी। बस आपको ऐसे करते जाना है, उसको सोल्व करना है, बस एक बार चेक करना है, बार बार चेक नहीं करना कि अगले पॉइंट के लिए फिर से चेक करोगे, नहीं, ये एक बार चेक करना है। अगर ये ग्रेटर देन आता है तो हमेशा आपको डेल्टा एक्स वन लेके चलना है, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे क्या होगा, ये आपके पास इसकी इक्वेशन आ जाएगी। ओके, अब दूसरी चीज देख लेते हैं भाई कि इन केस डेल्टा वाई ज्यादा आ जाए तो क्या करेंगे, तब हम इसका उल्टा कर देंगे सिंपल। यहाँ पे डेल्टा एक्स वन था, यहाँ पे डेल्टा वाई वन कर देंगे। कब करना है, जब डेल्टा वाई ग्रेटर देन होगा, इक्वल होगा तो यही कंडीशन चलेगी। अगर डेल्टा वाई सिर्फ बड़ा है तब क्या करना है, तब मुझे इसको वन ले लेना है। देन क्या करेंगे, x i plus one next position निकालनी है, एक्स आई पिछले वाला प्लस में डेल्टा एक्स, डेल्टा एक्स क्या है मेरे पास, यहाँ पे देखो डेल्टा एक्स क्या है आपके पास, देखो डेल्टा वाई अपॉन में एम, डेल्टा वाई अपॉन में एम प्लस कर दिया ना, वो चीज निकालो। डेल्टा वाई की वैल्यू क्या है, वन, यानी इसको डेल्टा वाई की जगह वन रखोगे तो क्या हो जाएगा, एक्स आई प्लस में वन अपॉन में एम, ठीक है। चलिए ऐसे y, y i plus one यानी नेक्स्ट पॉइंट क्या हो जाएगा, डेल्टा सॉरी वाई आई पिछले वाला प्लस में डेल्टा वाई, ठीक है। डेल्टा वाई क्या है, वन, तो ये चलेगी, ठीक है ना। ये चीज अब याद रखना, ये चीज हो गई आपकी दो इक्वेशन, बस इसको याद रखोगे तो क्वेश्चन आपके पास जो न्यूमेरिकल है ना चुटकियों में निकल जाता है। यही बच्चों को पता नहीं क्यों कंफ्यूजन रहती है, बिल्कुल चार लाइन की कैलकुलेशन है, बिल्कुल बच्चों वाली एडिशन मल्टीप्लीकेशन वाली और कुछ है ही नहीं, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे एक न्यूमेरिकल लिया हुआ है, उसको हम सॉल्व करते हैं कि कैसे ये न्यूमेरिकल होएगा, ठीक है। मैं आपको एंड में कह रहा था कि एक चीज बताऊंगा तो वीडियो पूरी देख लेना, नहीं तो कुछ छूट जाएगा फिर मुझे मत कहना। अब देखो एक लाइन ड्रॉ करनी है, हमारे पास न्यूमेरिकल है जिसके हमें स्टार्टिंग कोऑर्डिनेट दिए हुए one one and the last coordinate हमें एंड पोजीशन के कोऑर्डिनेट दिए हुए फोर कॉमा में वाई, ठीक है, सॉरी फोर कॉमा में थ्री। चलिए तो इस कोऑर्डिनेट से मैंने x one, x two, y one, y two की वैल्यू निकाली है। ये है मेरे पास x one, y one, x two, y two, x one one हो गया, वाई वन वन हो गया, एक्स टू क्या हो जाएगा फोर, वाई टू क्या हो जाएगा थ्री। क्लियर है। सबसे पहला स्टेप क्या कहा था मैंने, एम निकाल लो, स्लोप निकालेंगे। स्लोप क्या है, y two minus y one upon में x two minus x one, three minus में वन, थ्री माइनस में वन, फोर माइनस में वन, ये मेरे पास क्या आ जाएगा टू अपॉन में three which is equal to zero point six seven. Slope आ गया, पहला स्टेप कंप्लीट। दूसरा step delta x and delta y की वैल्यू निकालो। डेल्टा एक्स आपके पास आया थ्री, डेल्टा वाई आया आपके पास टू। क्यों? क्योंकि ये देखो क्या है, ऊपर क्या होता है डेल्टा वाई टू आ गया ना, नीचे क्या होता है डेल्टा एक्स वो आ गया थ्री।
अब मुझे क्या करना है, कंडीशंस को चेक करना है कि क्या डेल्टा एक्स डेल्टा वाई से बड़ा है, छोटा है या इक्वल है, ये चीज है। चलिए तो मैंने चेक किया कि डेल्टा एक्स क्या बड़ा या छोटा है, तो यहाँ पे मैंने देखा कि डेल्टा एक्स मेरा बड़ा है। यहाँ पे देखोगे आप कि delta x is greater than और इक्वल टू मेरे पास क्या आ रहा है, डेल्टा वाई आ रहा है, ये चीज आई, यानी मुझे ये स्टेप फॉलो करना है, समझिए। अब मैं इसको भूल जाता हूं, मुझे ये वाला फॉलो करना है। ओके चलिए, ये क्या कहता है कि सबसे पहले डेल्टा एक्स को वन कर दो, डेल्टा एक्स को वन कर दिया मैंने। ओके देन वो क्या कहता है, आपको नेक्स्ट पोजीशन निकालनी है, ठीक है। अब देखो क्या करना है, सबसे पहले हम एक टेबल बनाएंगे जिसके अंदर क्या करेंगे, चार कॉलम होंगे हमारे पास, X I, Y I, X next, Y next. X I मतलब करंटली आप कहां खड़े हो, वाई आई मतलब करंटली वाई का कोऑर्डिनेट क्या है। देन उसके बाद जो आप increment कर रहे हो, नेक्स्ट पोजीशन पे जा रहे हो, वो हो जाएगा X next and Y next, ठीक है। पहले कोऑर्डिनेट देन उसके बाद के कोऑर्डिनेट, सिंपल सी चीज है। मेरे पास एक्स आई वाई आई क्या है इस टाइम अगर आप बताओगे मुझे तो वो है आपके पास इस टाइम एक्स आई के पॉइंट क्या है, सबसे पहले one, okay. Y I starting position का पॉइंट क्या है मेरे पास, वो भी वन, ओके क्लियर हो गया। चलिए अब मुझे आगे के पॉइंट निकालने हैं, वो हम देख लेंगे। देखो कैसे, यहां पे आ चुके हैं, मुझे अब एक्स आई प्लस वन निकालना है, अगला कोऑर्डिनेट निकालना है। ये चीज और ये चीज सेम है, एक्स आई मतलब पिछला पॉइंट प्लस में डेल्टा एक्स मतलब चेंज इन एक्स क्या था, डेल्टा एक्स तो वन है। पहला पॉइंट क्या है मेरे पास, एक्स आई का वन प्लस में डेल्टा एक्स प्लस वो भी वन है, तो वन प्लस वन टू, यानी कि मेरे पास इसके, इसको यूज करते हुए, इस कॉन्सेप्ट को यूज करते हुए अगला पॉइंट एक्स का क्या आ गया, टू लिख दिया। वाई का निकालते हैं, अगला पॉइंट निकालना है तो वाई आई प्लस वन होगा। वाई आई पिछला पॉइंट क्या है, वन प्लस में डेल्टा वाई, वन प्लस में डेल्टा वाई क्या है बच्चों, यहाँ पे हमने बोला था एम, ये था एम क्या होगा मेरे पास, वन प्लस में एम, एम क्या है मेरे पास कहाँ का जीरो पॉइंट सिक्स सेवन, तो मेरे पास वैल्यू क्या आ जाएगी इसको यूज करके, one plus zero point six seven क्या होगा, वन पॉइंट सिक्स सेवन। यानी कि जब आप वन वन पे खड़े हो तो अगला पॉइंट आपके पास क्या होगा, ये टू हो जाएगा और वाई क्या हो जाएगा वन पॉइंट सिक्स सेवन, ठीक है। इसको ड्रॉ कर दो, ओके। चलिए अब देखो, अब आप इस पे तो पहुंच गए, यानी आपने ये चीज निकाल ली, ठीक है। अब आपको ये निकालना अगला, तो क्या करोगे, अगले के लिए आपके पास ये क्या हो जाएगा, एक्स आई वाई आई, पिछला पॉइंट यही हो जाएगा करंट पोजीशन के हिसाब से। भाई अब ये निकालना है तो करंटली कहां पे हो आप, ये करंट पोजीशन का मतलब क्या होता है, एक्स आई वाई आई, ठीक है। अब आपकी करंट पोजीशन क्या है, करंट पोजीशन अब आपकी है टू और ये वन पॉइंट सिक्स सेवन, इसको यूज करते हुए तो आगे जा रहे हो, ये आपने निकाल लिया, इसके आगे का पॉइंट निकालना अब आपको, ठीक है। चलिए अब देखो फिर से वही स्टेप दोहराएंगे और कुछ नहीं करना। नेक्स्ट पॉइंट निकालना है एक्स का, ये पॉइंट निकालना है। चलिए एक्स आई प्लस वन करेंगे, सेम वही चीज, ठीक है। तो एक्स आई की वैल्यू क्या है टू प्लस में डेल्टा एक्स आता है ना, ये देखो डेल्टा एक्स मैंने डायरेक्टली लिख दिया, डेल्टा एक्स क्या आपके पास वन, उसको डाला तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी आपके पास थ्री आ जाएगी। एक्स आई प्लस वन की वैल्यू क्या आ जाएगी थ्री आ जाएगी। Okay, Y I plus one की वैल्यू क्या आ जाएगी Y I plus delta Y, यानी पिछला पॉइंट क्या है, पिछला पॉइंट आपके पास Y I one point six seven है, उसके अंदर आपको क्या ऐड करना है एम स्लोप यानी पॉइंट सिक्स सेवन, उसको आप ऐड करोगे तो टू पॉइंट थ्री फोर। ओके चलिए हो गया ये सिंपली, ठीक है जी। अब आगे बढ़ते हैं। अब देखो थर्ड पॉइंट, अब आपके पास ये पॉइंट आ गया है तो ये अब आपके क्या बन जाएंगे, करंट पोजीशन बन जाएगी। करंट पोजीशन का मतलब X I Y I coordinate, तो एक्स आई यहां पे लिख देंगे थ्री एंड ये टू पॉइंट, ओके ये करंट पोजीशन होगी ना आपकी। भाई मैंने ये निकाल लिया, अब मुझे ये निकालना है, ठीक है जी। देखो X I plus one next point निकाल रहे हैं, तो पहला पॉइंट क्या है थ्री, देन उसके अंदर हम वन करेंगे ऐड, क्यों, क्योंकि स्लोप मेरा डेल्टा एक्स वन हो चुका है, इस वजह, सॉरी स्लोप नहीं, डेल्टा एक्स मेरा वन हो चुका है, ठीक है। ये क्या हो जाएगा थ्री प्लस वन फोर, ओके जी। देन मेरे पास क्या करना है, वाई में चेंज करना है, ठीक है जी। तो वाई का नेक्स्ट पॉइंट निकालना है, वाई आई प्लस वन निकालना है ना, वाई आई पिछला डेल्टा वाई, वाई आई पिछला क्या है टू पॉइंट थ्री फोर, चेंज कितना हुआ है जीरो पॉइंट सिक्स सेवन वाला, मतलब हमारे पास डेल्टा वाई की वैल्यू क्या है हमारे पास, यहाँ पे हम देखेंगे तो जीरो पॉइंट सिक्स सेवन है। डेल्टा वाई की वैल्यू नहीं एक्चुअली में, ये डेल्टा वाई एक्चुअली में ये चीज है एम डॉट डेल्टा एक्स, ठीक है, ये चीज है हमारे पास एग्जैक्टली। तो ये क्या आ जाएगी थ्री पॉइंट जीरो वन, ओके। अब देखो जो आपका इंक्रीमेंटल मेथड था वो क्या करता है, बार बार इन चीजों को चेक करता है कि जो इस पोजीशन पे आप खड़े हो क्या वो आपकी एंड पोजीशन पे आ चुकी है, तो यहाँ पे आपको मिलेगा यस ये आपकी एंड पोजीशन आई है, तो ये आपके कोऑर्डिनेट हो गए। तो यहां से आपके पास कौन कौन से कोऑर्डिनेट आए, देखो वन वन से आपने स्टार्ट किया, ठीक है, उसके बाद आपको क्या मिला टू कोमा में वन पॉइंट सिक्स सेवन, दूसरा कोऑर्डिनेट यही मिला था। उसके बाद आपको क्या मिला थ्री कोमा में टू पॉइंट थ्री फोर, ठीक है। उसके बाद आपको क्या मिला फोर कोमा थ्री पॉइंट जीरो वन, या इसको आप जीरो जैसे लिखना चाहे लिख लीजिए। ये आपके पास हो गया आंसर। चलिए ये आपका सॉल्यूशन था, यहाँ पे आपको रुक जाना है। अब खुद बताओ कुछ था इसके अंदर जो बच्चों को लगता है हाय DDA DDA, बुक से जरूर है कि मैं ये जरूर कहूंगा थोड़ा समझने में दिक्कत आती है, बट ये कर लिया तो लाइफ झिंगा लाला, ठीक है जी, तो उसको कर लो। ये चार पॉइंट बता देना भैया ये चार पॉइंट मिले हैं, उसको ड्रॉ करो और आंसर निकल जाएगा। क्लियर होगी चीज? ठीक है, चलिए जो इंपॉर्टेंट बात मुझे बतानी थी अब उसको सुनो। देखो ये जो इसका जो डिसएडवांटेज है पहले उसको समझते हैं। ये जो वैल्यूज आ रही है six one point six seven one, two point three four, three point zero one, ये क्या है? ये बहुत ही रैंडम वैल्यू है। हमारे पास पिक्सल पोजीशन ऐसी ऐसी नहीं होती, हमारे पास तो वन टू थ्री फोर फाइव ऐसी पोजीशंस होती है। इसको कैसे ड्रॉ करेंगे? तो इसकी वजह से क्या होता है हमारे पास, देखो कुछ ऐसी इमेज बनने लग जाएगी। अगर सपोज करो कोई लाइन ड्रॉ करनी है तो आपके पास ऐसी, मतलब ऐसी ऐसी आ जाएगी या फिर ऐसी ऐसी आने लग जाएगी, कुछ इस तरीके से। एक पर्टिकुलर होगी जो ऐसे होनी चाहिए ना लाइन, ऐसे नहीं आएगी, कुछ इस तरीके से लाइन आएगी आपके पास, कुछ ऐसे थोड़ी सी जिगजैग सी। तो ये क्या होती है ना कि व्यू सही नहीं देती। तो इसको थोड़ा सा ठीक करने के लिए इन्होंने क्या किया, एक नया मेथड लाए इसी के अंदर, DDA के अंदर ही तो बच्चे गलती कर देते, वही मुझे बताना था। इसको थोड़ा सा इन्होंने अप्रॉक्स कर दिया। अप्रॉक्स में थोड़ी सी वैल्यू को इन्होंने कैलकुलेशन को थोड़ा सा चेंज किया, थोड़ा सा एल्गोरिथम को चेंज किया। मेथड सब यही रहेगा, बस हल्का सा चेंज किया, उसको हम अगली वीडियो में करने वाले हैं। वो अब मैं ये कह रहा था कि बच्चे कहते हैं कि हमारी बुक में तो ऐसे दिया हुआ है, वो हम यही करेंगे। आपको जब समझाया गया होगा तो वो इस तरीके से है। न्यूमेरिकल जो दिए करवाए होंगे वो थोड़ा सा हल्का सा चेंज कर लेते हैं, जहां पे वो यूज करते हैं मल्टीप्लीकेशन फैक्टर 0.5, ताकि इस वैल्यू को थोड़ा सा ठीक किया जाए। इस वजह से जितनी वैल्यू हमारे पास ठीक आएगी, इतनी रैंडम 0.34, 0.67 ये वैल्यू एग्जिस्ट नहीं करती स्क्रीन पर उन पिक्सल में, तो उसको थोड़ा ठीक कर देके उसको 0.5 से मल्टीप्लाई कर देता है। कुछ वो कैलकुलेशन होती है, हल्का सा मेथड चेंज होता है, उसको हम करेंगे अगले न्यूमेरिकल में। एक न्यूमेरिकल लेंगे जहां पे क्या होगा अगले वीडियो में, डेल्टा वाई वाला कॉन्सेप्ट हम लेंगे ये, जिसमें वो बड़ा होगा, ठीक है, और उसको मैं आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा उनके दूसरे तरीके से, ठीक है जी। तो आप मेथड कोई भी यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, वो वाला यूज कर लो या ये वाला यूज कर लो, बट आपको पता होना चाहिए कि ये ना हो कि बुक से पढ़ रहे हो कंफ्यूजन हो जाए। तो ये मेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट बात थी कि ये जरूर होनी चाहिए, नहीं तो बच्चे तो क्या कहते हैं, सर आप तो ऐसे सॉल्व करवा रहे हो, बुक में तो ऐसे दिया हुआ है, बुक वाले गलत है या आप गलत है, सीधा बोलते हैं। तो भैया दोनों ठीक है, मगर थोड़ा समझो उस चीज को, वो लिखी क्या चीज हुई है, ठीक है। चलिए तो अगली वीडियो में हम करेंगे digital differential analyzer का वो न्यूमेरिकल जहां पे डेल्टा वाई बड़ा होगा और उसको कैसे अप्रोक्सीमेट करके हम वैल्यू को यूज करके ड्रॉ करवाएंगे वो देखेंगे। चलिए यह कोशिश करेंगे, चलो मैं वही करवाऊंगा, ठीक है। चलिए वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा, एंड हो सके तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.